आज के इस टॉपिक में हम डिस्कस करने जा रहे हैं ब्रांचेस ऑफ स्टाइलिस्टिक। ये टॉपिक स्टाइलिस्टिक से लिया गया है। इसके अंदर आज हम कवर करेंगे लिंग्विस्टिक स्टाइलिस्टिक को, literary stylistic, cognitive stylistic, comparative stylistic, functional stylistic, critical stylistic, pragmatic stylistic, rhetorical stylistic, psycholinguistic stylistic और डिजिटल स्टाइलिस्टिक को। तो बगैर टाइम वेस्ट करते हुए हम शुरू करते हैं हमारा आज का ये टॉपिक जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। ब्रांचेज ऑफ स्टाइलिस्टिक को स्टडी करते हुए हमें सबसे पहले लिंग्विस्टिक स्टाइलिस्टिक मिलता है, जिससे मुराद है वो ब्रांच ऑफ स्टाइलिस्टिक जिसके अंदर हम लैंग्वेज के इस्तेमाल को देखते हैं। इसके अंदर लिंग्विस्टिक के डिफरेंट फीचर्स को डीपली एनालाइज किया जाता है, जिसके अंदर उस टेक्स्ट के फोनोलॉजी, सिंटैक्स, सेमेंटिक्स शामिल होता है। फॉर एग्जांपल, आपको टीचर एक पोइम देता है जैसे कि डैफोडिल, और आपको कहता है कि आपने इस पोइम को अच्छे से पढ़ना है। तो उस पोइम के अंदर सबसे पहले आप उसके लिटरेरी डिवाइसेस के बारे में देखेंगे कि उसके अंदर वो कौन से लिटरेरी डिवाइसेस इस्तेमाल किए गए हैं जिसके ज़रिए से हमें उस टेक्स्ट के मीनिंग के बारे में पता चलता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि राइटर ने एक लिटरेरी टेक्स्ट के अंदर वो कौन सा स्टाइल अडॉप्ट किया है जिसके ज़रिए से हमें उसके लैंग्वेज चॉइस के बारे में पता चलता है। उसने स्टोरी के अंदर कैसा सेंटेंस स्ट्रक्चर रखा है, कौन सी वोकेबलरी इस्तेमाल की है, पेसिंग का इस्तेमाल कैसे किया है, यानी कि उस स्टोरी के अंदर जो कॉन्टिन्यूस फ्लो होते हैं इवेंट्स के उनको कैसे डिस्क्राइब किया है, सब कुछ जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नंबर दो पर हमारे पास आता है लिटरेरी स्टाइलिस्टिक, जिससे मुराद है अपने टेक्स्ट के अंदर उन चीज़ों का इस्तेमाल करना जिसके ज़रिए से उस टेक्स्ट की खूबसूरती बनती है, जैसे कि लिटरेरी डिवाइसेस का इस्तेमाल। फॉर एग्जांपल, जो शेक्सपियर है वो अपने प्लेस के अंदर आयम्बिक पेंटामीटर का इस्तेमाल करता है जिससे उसकी रिदम क्रिएट होती है। इसी तरह से एक लिटरेरी टेक्स्ट को प्रोड्यूस करने के लिए डिफरेंट राइटर्स डिफरेंट टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं। नंबर थ्री पर हमारे पास कॉग्निटिव स्टाइलिस्टिक आता है, जिससे मुराद होता है रीडर के माइंड के साथ खेलते हुए कुछ ऐसे लिटरेरी डिवाइसेस का इस्तेमाल करना जिसके ज़रिए से रीडर विजुअलाइज करता है उस सीन को कि वो उसके आसपास हो रहा है, वो जिस चीज़ के बारे में पढ़ रहा है उसे ऐसे लगता है कि वो भी उन कैरेक्टर्स की ज़िंदगियों का एक हिस्सा है। वो उन कैरेक्टर्स को रोते हुए देखता है, हंसते हुए देखता है, उसे ऐसे लगता है वो भी उस कहानी का एक पार्ट बन गया है। इस तरह से एक राइटर अपने लैंग्वेज चॉइस के ज़रिए से रीडर के माइंड को कैप्चर कर लेता है। नंबर फोर पर हमारे पास कंपैरेटिव स्टाइलिस्टिक आता है, जिससे मुराद है कि हमने इसके अंदर कंपैरिजन करना होता है डिफरेंट लैंग्वेजेस का, जॉनरास का, टाइम पीरियड्स का। मिसाल के तौर पर एक टाइम पीरियड के अंदर रहने वाले दो इंसानों का जो स्टाइल है वो एक दूसरे से मुख्तलिफ है। इसी तरह से जो उन्होंने अपना लैंग्वेज इस्तेमाल किया है उसके अंदर जो लिटरेरी डिवाइसेस का इस्तेमाल है वो भी एक दूसरे से अलग है। जो उनके जॉनराज हैं, जैसे कि शॉर्ट स्टोरी को अलग तरीक़ों से लिखा जाता है, नॉवल को अलग तरीक़ों से लिखा जाता है, ड्रामे को अलग तरीके से लिखा जाता है। तो इस तरह से हम लिटरेचर के अंदर डिफरेंट जॉनराज को, डिफरेंट टाइम पीरियड्स को, डिफरेंट राइटर्स के लैंग्वेजेस को कंपैरिजन करते हैं कि एक ही चीज़ को लिखने का अंदाज़ कैसा है या डिफरेंट चीज़ों को लिखने का अंदाज़ कैसा है डिफरेंट राइटर का, डिफरेंट ऑथर्स का, डिफरेंट टाइम पीरियड्स के अंदर।
मिसाल के तौर पर हम वेस्टर्न literature और ईस्टर्न literature के अंदर देखते हैं कि इन्होंने अपने कल्चरल डिफरेंसेस को कैसे एक्सप्रेस किया है, तो इस तरह के कंपैरिजन को कंपैरेटिव stylistics कहा जाता है। नंबर फाइव पर फंक्शनल stylistics आता है, जिससे मुराद है हमने फंक्शन ऑफ लैंग्वेज के ऊपर फोकस करना है। मिसाल के तौर पर हमने उसमें एनालाइज करना होता है कि कैसे एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस का इस्तेमाल करते हुए हमारे कैरेक्टर्स की इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है एक कहानी के अंदर। नंबर सिक्स पर हमारे पास क्रिटिकल stylistics आता है, जिससे मुराद है कि हमने सोशियो कल्चरल और आइडियोलॉजिकल इम्प्लीकेशंस को stylistics चॉइस के अंदर देखना है कि उनको एक टेक्स्ट के अंदर कैसे इस्तेमाल किया गया है। क्रिटिकल stylistics से मुराद है कि हमने एक टेक्स्ट को क्रिटिकली एनालाइज करना होता है। जो हमें टेक्स्ट दिया गया है हमने उसके सोशियो कल्चरल बैकग्राउंड के बारे में देखना है कि कैसे उस सोसाइटी को उस नावल के अंदर प्रेजेंट किया गया है, कैसे उस कल्चर को प्रेजेंट किया गया है, उनके लैंग्वेजेस, उनके आइडियोलॉजीज़, उनके बिलीफ्स को प्रेजेंट किया गया है। आया कि उसके अंदर ऑथर की कोई बायसनेस पाई जाती है। तो इसके अंदर हमने उस हर एस्पेक्ट को क्रिटिकली एनालाइज करना होता है जो ऑथर की राइटिंग में हमें नज़र आ रहा है, फिर चाहे वो सेल्फ रिफ्लेक्शन हो, फिर चाहे वो उसके सेल्फ एक्सपीरियंसेस हो, या फिर सोसाइटी के साथ उसका एक्सपीरियंसेस हो, या सोसाइटी के नॉर्म्स वैल्यूज़ पर उसने क्रिटिसाइज़ किया हो, उसके अंदर उसने सोसाइटी की करप्शन बयान की हो, रिलीजन के हवाले से, कल्चर के हवाले से, क्लास के हवाले से। मिसाल के तौर पर जोफ्री चौसर का काम prologue to the Canterbury Tale के अंदर हमें डिफरेंट कैरेक्टर के ज़रिए से उस सोसाइटी की रियल डिपिक्शन मिलती है। तो जब हम उस टेक्स्ट को, उन कैरेक्टर्स को डीपली अंडरस्टैंड करते हैं, एनालाइज करते हैं, उनके ईच एंड एवरी एस्पेक्ट को देखते हैं, इसके ज़रिए से हमें उस सोसाइटी के बारे में बहुत ज़्यादा मालूमात मिलती हैं। नंबर सेवन पर हमारे पास प्रैग्मेटिक stylistics आता है। आप लोगों को मालूम है प्रैग्मेटिक का मतलब क्या है। प्रैग्मेटिक से मुराद है एक टेक्स्ट के बैकग्राउंड को देखना, उसके अंदर सोशल फैक्टर्स को देखना कि कैसे उन सोशल फैक्टर्स ने उसको इन्फ्लुएंस किया है। stylistics के अंदर किसी भी राइटर का लिखा हुआ वो काम जिसके हमने कॉन्टेक्स्ट और सोशल फैक्टर्स को देखना है जो उसके मीनिंग पर इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर राइटर ने अगर किसी आयरनी, किसी सार्केज्म का इस्तेमाल किया है अपने टेक्स्ट के अंदर, हम उसको कैसे समझ सकते हैं उसके कल्चरल कॉन्टेक्स्ट के अंदर। नंबर एट पर हमारे पास रिटोरिकल stylistics आता है। रिटोरिकल stylistics से मुराद है कि इसके अंदर हमने इमोटिव एस्पेक्ट्स ऑफ लैंग्वेज के ऊपर फोकस करना है। ये वो ब्रांच है जिसके अंदर रिटोरिकल डिवाइसेस जैसे कि मेटाफर, सिमिली, हाइपरबोले का इस्तेमाल किया जाता है ताकि ऑडियंस के अंदर उन जज्बात को जगाया जा सके जो कि उस कैरेक्टर से रिलेट होते हैं, ताकि ऑडियंस उस कैरेक्टर के साथ सिंपैथी कर सके और उसके सिचुएशन को फील कर सके कि अगर हम इसके सिचुएशन में होते तो हम क्या करते। नंबर नाइन पर हमारे पास साइको लिंग्विस्टिक stylistics आता है। साइको लिंग्विस्टिक से मुराद है साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स का इस्तेमाल करते हुए लैंग्वेज के अंदर एक ऐसा टेक्स्ट प्रोड्यूस करना जिसके अंदर हमें ह्यूमन बिहेवियर के बारे में पता चलता है, ह्यूमन माइंड के बारे में पता चलता है। तो इस तरह के टेक्स्ट के अंदर हमने ये देखना होता है कि राइटर ने कैसे अल्फाज का इस्तेमाल किया है, वो कौन सा सेंटेंस स्ट्रक्चर है, वो कौन सा नैरेटिव स्टाइल है जिसको अपना कर उसने एक बेहतरीन टेक्स्ट प्रोड्यूस किया है, जिसके ज़रिए से उसने अपने ऑडियंस के माइंड के साथ खेला है। नंबर टेन पर हमारे पास डिजिटल stylistics आता है, जिससे मुराद वो मॉडर्न ब्रांच है stylistics की, जिसके अंदर हम उसके डिजिटल टेक्स्ट के बारे में पढ़ते हैं, जो किसी ब्लॉग पर दिया गया होता है या किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या ऑनलाइन फॉर्म्स पे दिया गया होता है। इसके अंदर हमने हाइपर लिंक्स, हैशटैग्स, इमोजी के यूजेज को देखना होता है कि कैसे उनका इम्पैक्ट लैंग्वेज के ऊपर पड़ रहा है और कैसे जो हमारी कम्युनिकेशन है वो डिजिटल एरा के अंदर डिजिटल होती जा रही है। डिजिटल stylistics से मुराद है डिजिटल टूल्स का इस्तेमाल करते हुए एक ऐसा पीस ऑफ literature बनाना जो लॉन्ग लास्टिंग होता है, जिसको हम किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में स्टोर कर सकते हैं, जो इस डिजिटल दौर के अंदर हमारे लिए ज़रूरी हो गया है।